सुप्रभात प्यारे बच्चों, हिंदी कक्षा में आपका स्वागत है। आज हम आपका ब्लॉक 16 शुरू करने जा रहे हैं, जिसका नाम है सूरज चंदा पहुँचे आसमान में। आज का हमारा उप विषय रहेगा कॉमिक स्ट्रिप पढ़ना, पाठ योजना एक। उद्देश्य, आज का हमारा उद्देश्य रहेगा विद्यार्थी कॉमिक स्ट्रिप पढ़ते हुए जानकारी प्राप्त करने के लिए प्रश्नों के उत्तर दे पाएँगे। और इसी के साथ हमारे मुख्य शब्द रहेंगे कॉमिक स्ट्रिप, अनुमान। इनको आपने अपनी अभ्यास पुस्तिका पर लिखना है। चलिए हम पाठ को पढ़ना शुरू करते हैं। जो इस पाठ की शैली है वो एक कार्टून कथा की है। इन चित्रों को देखेंगे आप ध्यान से। इन चित्रों में हम क्या देख रहे हैं? सूरज को देख रहे हैं और चंदा को देख रहे हैं और सागर भी देख रहे हैं। तो पढ़ना शुरू करते हैं। चलिए। चंदा कहता है, अरे सूरज कैसे हो तुम? सूरज कहता है, मैं ठीक हूँ चंदा। अरे सागर, आज तुम बहुत खुश लग रहे हो। सागर कहता है, मित्र सूरज और चंदा, आज मेरी लहरें बहुत खुश हैं, इसलिए मैं भी खुश हूँ। सूरज कहता है, हम तुम्हें अपने घर पर आने का निमंत्रण देना चाहते हैं। निमंत्रण का अर्थ होता है किसी को बुलाना। सागर कहता है, अरे वाह, धन्यवाद, मैं ज़रूर आऊँगा। चंदा कहता है, ओह, ये क्या, हमारे घर में तो पानी भर गया। सूरज कहता है, हाँ देखो, सब सामान पानी में तैरने लगा है। सागर कहता है, ओह माफ़ करना मित्रों, मेरे कारण तुम्हारा नुकसान हो गया। सूरज कहता है, कोई बात नहीं सागर, पर अब हम यहाँ नहीं रह सकते। चंदा कहता है, हाँ हमें यहाँ से जाना ही होगा। सूरज कहता है, हम ऊपर आसमान में ही जाएँगे, अब हम वहीं रहेंगे। सागर कहता है, पर तुम दोनों कहाँ जाओगे? तो इसका उत्तर सूरज देता है कि हम ऊपर आसमान में जाएँगे, अब हम वहीं रहेंगे।
फिर चंदा कहता है, अरे ये तो बड़ा आसान है सागर। सूर, सागर कहता है, फिर मैं तुमसे कैसे मिलूँगा? तो चंदा कहता है, रात्रि में मैं तुमसे मिलने आऊँगा और सूरज, सुबह सूरज तुमसे मिलने आएगा। और अंत में कहता है, अलविदा मित्रों, अपना ख्याल रखना और मिल, मिलते रहना। तो इसी तरह से सूरज और चंदा आसमान में चले जाते हैं। अब हमने कॉमिक स्ट्रिप को पढ़ा। कॉमिक स्ट्रिप से जानकारी प्राप्त करने में हमारी कौन से बिंदु मदद करते हैं? चित्रों को क्रम से देखना, वाक्यों को पढ़ना, चित्र और वाक्यों से जानकारी मिलना। चलिए अब आज के पाठ पर, आज के उप विषय पर कॉमिक स्ट्रिप को पढ़ना पर आधारित आपकी कार्यपत्र 16.1 जो कि पृष्ठ नंबर सैंतीस पर है। दिए गए चित्रों को देखकर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। दिए गए चित्रों को आपने देखना है और प्रश्नों के उत्तरों को देना है। क पार्ट में बोला है चित्र में कौन कौन है। आपने चित्र को ध्यान से देखना है और क पार्ट में आपने लिखना है कि चित्र में कौन कौन है। ख पार्ट में वह क्या कर रहे हैं, आपने इन चित्रों को देखना है और आपने बताना है कि उस चित्र में जो लोग हैं वो क्या कर रहे हैं। प्रश्न नंबर दो, ऊपर दी गई कॉमिक स्ट्रिप में किस विषय में बात हो रही है? एक या दो वाक्यों में बताइए। प्रश्न नंबर तीन, यदि आप चित्र में दिखाए गए लड़के की जगह होते तो कुत्ते को क्या कहते? चलिए बच्चे, अब हमारी पाठ योजना दो आती है। इसका उपविषय रहेगा पात्रों के बीच होने वाले संवाद। उद्देश्य रहेगा विद्यार्थी दो पात्रों के बीच होने वाली बातचीत को संवाद के रूप में लिख पाएँगे। आज के इस पाठ को पढ़ते पढ़ के हुए, पढ़ते हुए आप विद्या, दो पात्रों के बीच होने वाली बातचीत को संवाद के रूप में लिखना सीखेंगे। तो इसके मुख्य शब्द रहेंगे संवाद, क्रम। इनको भी आपने अपनी नोटबुक पे। चूहा कछुए से पूछता है, कछुए भाई कैसे हो? कछुआ उत्तर देता है, मैं अच्छा हूँ। चूहा कहता है, कछुए भाई, कैसे हो? कछुआ उत्तर देता है, मैं अच्छा हूँ, तुम कैसे हो? चूहा उत्तर देता है, मैं भी अच्छा हूँ, मैं अपनी नानी के घर जा रहा हूँ, क्या तुम मेरे साथ चलना चाहोगे? अब आप मुझे बताएँगे कि ये बातचीत किस किस के बीच हुई? बिल्कुल सही, जैसे कि आप चित्रों को देखकर ये अनुमान लगा सकते हो कि ये जो बातचीत हुई है ये कछुए और चूहे के बीच हुई। अब अगला प्रश्न ये आता है, वह दोनों किसके बारे में बात कर रहे थे? बिल्कुल सही, चूहा अपनी नानी के घर जाने की बात कर रहा था और वो दोनों आपस में एक दूसरे का हाल पूछ रहे थे। तो आज हम दो पात्रों के बीच होने वाली बातचीत को संवाद के रूप में लिखने का अभ्यास करेंगे। ये एक बातचीत है। रीता ने गीता से कहा कि चलो बाहर खेलने चलते हैं। गीता ने पूछा कि कौन सा खेल खेलेंगे? रीता ने कहा कि हम पकड़म पकड़ाई खेलेंगे। गीता बोली कि ठीक है, पर पहले मैं पकड़ूँगी और तुम भागना। रीता ने कहा, ठीक है, पकड़ो मुझे। तो आपने इन बातचीत को संवाद के रूप में अपनी रफ नोटबुक पे अभ्यास करना है। इन वाक्यों को आपने संवाद के रूप में लिखना है। तो संवाद लेखन यानी कि संवाद को लिखते हुए आप किन बिंदुओं को अपने ध्यान में रखेंगे? कहानी को ध्यान से पढ़ना, पढ़ा, आपने कहानी को ध्यान से पढ़ना है। फिर कहानी में आए पात्रों के बारे में जाना, पात्रों के द्वारा दी गई बातचीत को समझा, फिर बातचीत वाले वाक्यों को संवाद के रूप में लिखा। इन बिंदुओं की सहायता से आप पात्रों के बीच होने वाली बातचीत को संवाद के रूप में लिख पाएँगे। इस पाठ पर आधारित आपकी कार्यपत्र 16.2 उप विषय पात्रों के बीच होने वाली संवाद पृष्ठ नंबर 38 पर है।
प्रश्न नंबर एक, पलक और तनुल किस विषय पर बातचीत कर रहे हैं? एक वाक्य में लिखिए। आपने पलक और तनुल की बातचीत को पढ़ना है और फिर आपने उत्तर में लिखना है कि पलक और तनुल किस विषय में बात कर रहे हैं। प्रश्न नंबर दो, नीचे लिखी बातचीत को पढ़िए और संवाद के रूप में लिखिए। आपने इस बातचीत को पढ़ना है पहले और इस बातचीत को आपने संवाद के रूप में लिखना है। प्रश्न नंबर तीन, नीचे लिखी हुई बातचीत को पूरा कीजिए। जैसे कि कुणाल, कल मेरा जन्मदिन है। अक्षत, अरे वाह, तब तो ज़रूर तुम्हें पार्टी रखी होगी। तो उसके बाद आपने कुणाल ने क्या कहा वो लिखना है और अक्षत ने उसके बाद क्या कहा होगा आपने इसको लिखना है। तो आज के पाठ पर आधारित आज का आपका गृह कार्य रहेगा शब्दार्थ प्लस अभ्यास प्रश्न एक, दो, तीन और नौ के उत्तर आपने अपनी अभ्यास पुस्तिका पर लिखने हैं और इसी के साथ आपकी कार्यपत्र 16.1 और 16.2 पूरी करें।